दोस्तों नमस्कार। दोस्तों मेरा नाम धनंजय दास हुआ और मेरा घर पूर्णिया बिहार से मैं बिलोंग करता हूं, पूर्णिया का रहने वाला हूं। बस आपके सामने मैं अपनी सक्सेस जर्नी रख रहा हूं कि कैसे मैं इस बिजनेस में यहां तक पहुंचा। दोस्तों मैं पूर्णिया में एमआर की नौकरी कर रहा था और लगभग साढ़े सत्रह साल से मैं एमआर की नौकरी कर रहा था, लेकिन जिंदगी बदल नहीं रही थी। मैंने बचपन से अपने घर में गरीबी देखा कि किस तरह से मेरी माँ, मेरे पापा हम लोगों को पाले पोसे हैं। मेरी माँ ने बहुत तकलीफ किया है और किसी तरह से हम लोगों को पाल पोस के बड़ा किया। तो मैंने बहुत नज़दीकी से गरीबी को देखा है दोस्तों। और कहते हैं ना कि मोहल्ले में अगर सौ घर है, निन्यानवे घर अगर पक्के का है और एक घर फूस का है, तो वो सम्मान उसको नहीं मिलता है जो पक्के वाले को मिलता है। यस या नो? तो मेरे अंदर भी एक जिद थी कि जिस तरह से लोगों को सम्मान मिलता है उस तरह का सम्मान मुझे भी मिलना चाहिए, और हमेशा कसम कसम में रहता था। तो दोस्तों मैंने साढ़े सत्रह साल एमआर की नौकरी की। इसके अलावा मैं इलेक्ट्रॉनिक्स से डिप्लोमा किया। दोस्तों मैं भूमापक अमीन भी हूं, मैंने अमानत की भी काम की। लेकिन कहते हैं ना कि मेरे माँ बाप ने एक संस्कार दिया है कि जीवन में किसी की बुराई नहीं करना, किसी को दुख पहुंचा के जीवन में सक्सेस नहीं होना। तो उस लाइन में क्या है ना कि मुझे अच्छा नहीं लगा, झूठ बोलना पड़ता था और मुझे लगा कि ये लाइन मेरे लिए नहीं है। मैं इलेक्ट्रॉनिक्स लाइन में भी गया, वहाँ भी बहुत सारा रिपेयरिंग वगैरह का काम किया, लेकिन वहाँ लगा कि यहाँ भी तो वही माजरा है। एक बार की बात है, मैं एक कलर टीवी रिपेयर कर रहा था, वो टीवी बन नहीं रहा था दोस्तों, एक सप्ताह लग गया था, हो नहीं पा रहा था। तो मैंने उसका बोर्ड खोलकर निकाला, पेट्रोल वॉश किया और वॉश करने के बाद पता चला कि उसका एक ट्रैक कहीं से टूटा हुआ था। मैंने सोल्डिंग किया, वो टीवी ऑन हो गया। एक सप्ताह लगा था उस टीवी को बनाने में, और उस एक सप्ताह में मैंने कोई दूसरा काम नहीं किया। और मैंने उस टीवी वाले को फ़ोन किया कि भाई साहब आपका टीवी बन गया, आके ले जाओ। वो आया और बोलता है इसमें खराबी क्या था? हम बोले देखिए कुछ खराबी नहीं था, बस मामूली सा एक ट्रैक टूटा हुआ था, पुराना टीवी है, लेकिन एक सप्ताह भैया इसमें हमने काम किया है। तो बोला पैसा कितना हुआ? तो हमने कहा कि आपको मैंने बोला कि एक सप्ताह मैंने कोई दूसरा काम नहीं किया, आपको जो अच्छा लगता है वो दे दो। तो उन्होंने पचास रुपया निकाल के दिया मुझे।
तो मैंने उनसे कहा कि भैया मैंने एक सप्ताह लगाया। बोला आपने एक सप्ताह लगाया, ये आपका प्रॉब्लम है ना, मामूली सा सोल्डिंग ही तो किया। क्या बोले दोस्तों, उस दिन मेरा कलेजा छलनी हो गया। मैंने बोला ना, जीवन में कुछ भी हो जाए ये काम मैं नहीं करूंगा, कभी नहीं करूंगा यह काम, क्योंकि मेरे गुरुजी ने सिखाया था कि अगर एक हजार का बिल लेना है तो दो हजार का सामान वहां पे निकाल के रखना पड़ेगा कि ये ये मैंने बदला है, तब जाके वो एक हजार रुपया देगा। लेकिन मेरा सिद्धांत था कि मैं झूठ बोलूंगा नहीं, तो मुझे लगा कि अगर मैं यहां सच बोला तो मेरा पेट भरने वाला नहीं है। मैंने उस काम को त्याग दिया और धीरे धीरे मैं फार्मा लाइन में चला आया। फार्मा लाइन में आने के बाद मुझे लगा कि यह काम बहुत अच्छा है, यहाँ तो झूठ बोलना पड़ता नहीं है और डॉक्टर को डॉक्टर से मिलना है। मैंने वहाँ भी काम किया, लगभग साढ़े सत्रह साल काम किया दोस्तों। लेकिन उसी बीच में मेरी शादी हो जाती है तीस मई दो हज़ार दस को, और मेरी पहली बेटी का आगमन होता है। तो दिमाग में एक टेंशन होने लगता है कि मेरे शादी से पहले मेरे पूर्णिया शहर में एक स्कूल है जिसका नाम है अर्सलाइन कन्वेंट, और उस स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे का हैंडराइटिंग ज़बरदस्त होता है। तो मैं अपने कुछ मित्रों लोगों को उनके बच्चे का हैंडराइटिंग देखता था, तो मैं सोचता था कि मेरे अगर बच्चे होंगे ना तो मैं उसी स्कूल में पढ़ाऊंगा। ये सपने मेरे शादी से पहले से मेरे सपने थे। और जब मेरी पहली बेटी का जन्म हुआ तो उसी समय से मैं सोचने लगा कि नहीं, मेरी बेटी पढ़ेगी तो अर्सलाइन में ही पढ़ेगी। और वहां जाके मैंने अपनी बेटी का एडमिशन कराया, बेटी पढ़ने लगी, खर्च बढ़ने लगा। अब सोच रहा था अब मैं क्या करूं, तो इलेक्ट्रॉनिक्स का काम जानता ही था, तो मैंने कुछ दोस्तों से पैसा लेके और अपना पीएफ का पैसा उठा के मैंने डीजे का साइड से काम स्टार्ट किया। और शादी में मैं डीजे बुक किया करता था और दो स्टाफ मैं रखा था, गाड़ी पे सारा डीजे सजा के स्टाफ को सारा समझा के उनको भेजता था। और जब वो स्टाफ लोग जाते थे तो रात में नींद नहीं आती थी कि कब उसका फोन आ जाएगा, ये ये वाला सेट उड़ गया, परेशानी होती थी। काम चल रहा था, लगभग साल का जो है ना पचास हजार लाख रुपया आ जाता था। लेकिन बेचैनी बहुत थी कि उस काम में भी मन नहीं लग रहा था। उसी बीच में क्या हुआ, जब मैं फार्मा में काम करता था तो एक व्यक्ति जिनका नाम लेना चाहिए, नाम नहीं लूंगा तो नाइंसाफी होगी, उनका नाम था अमित कुमार। एक बार जोरदार ताली उनके लिए। वो भी हिमालय कंपनी में एमआर की नौकरी करते थे और वो बार बार रास्ते में चलते हुए बोलते थे, भैया पाँच मिनट का आपका समय चाहिए। आप बोले क्या बात है? तो नहीं आप समय दीजिएगा। हम बोले बोलो ना क्या बात है। तो नहीं नहीं घर पे आएंगे फ्री टाइम में। हम बोले हम कभी फ्री रहते नहीं है।
और वो बार बार बोलता था। एक दिन क्या हुआ, संडे का दिन था, रास्ते में मिला, बोला भैया आज फ्री हैं? हम बोले नहीं फ्री तो नहीं है, तो क्या बात है? तो बोलता है आपका डीजे लेना है भाड़ा पे, डीजे मिलेगा? हम बोले हाँ आ जाओ घर पे। वो घर पे आए और आने के बाद वो बोलते हैं कि देखिए हमको कला भवन में एक प्रोग्राम करवाना, उसके लिए हमको डीजे चाहिए। तो हमने कहा कि कला भवन बड़ा ऐसा बड़ा हॉल है, हजार लोगों की बैठने की कैपेसिटी है, उसमें कम से कम दस ठो बॉक्स लगाना पड़ेगा। तो बोला कितना खर्च आएगा? तो हमने कहा कि लगभग दस हजार रुपया आएगा खर्च। तो बोला कुछ कम बेस होगा क्या? हम बोला नहीं कम नहीं होगा। तो वो जाने लगा। तो हम बोला अच्छा कम हो जाएगा, बोलो ना क्या बात है। बोला कि देखिए ना, जिस काम के लिए हम वो डीजे ले रहे हैं ना, हम चाह रहे हैं कि उस काम के बारे में आपको बताएं। हम बोले यार हम तुम्हारा काम सुन के हम क्या करेंगे, हम खुद बिजी आदमी हैं। बोला नहीं तो देख लेते ना तो अच्छा होता। उनका देखे मन छोटा हो गया। तो मुझे लगा अगर मैं इनको मना कर दिया तो ये मेरा डीजे बुक नहीं करेंगे, ये चले जाएंगे। और मैंने जोर के दिया, देखा कि अगर आठ हज़ार रुपया भी ये देता है, तो वो बोले थे हर तीन महीने पे फंक्शन होता है, तो हमने बोला कि आठ चौके बत्तीस हज़ार तो मेरा बन जाएगा। मैं अपने मन में कैलकुलेशन करने लगा। मैंने बोला कि दिखाओ क्या प्लान है। तो वो क्या किए, दो तीन आदमी को फ़ोन करके बुला लिए। और एक बार जोरदार ताली, वो दो तीन आदमी थे mister Subhash Kumar Ranjit sir, Rajesh Kumar Paul sir, ये लोग मेरे घर पे आए और मुझे बिजनेस की जानकारी दिए। मैं बिजनेस देखता गया देखता गया, और जैसे ये बोले कि महीने का आठ लाख, सप्ते का दो लाख, मेरे रोंगटे खड़े हो गए, मेरे रोंगटे खड़े हो गए। और मुझे वो बात याद आ गई कि मैं हमेशा अपनी मैडम को, मैं थोड़ा सा एस्ट्रोलॉजी का भी किताब वगैरह पढ़ता था, तो मैं हमेशा अपनी मैडम को बोला करता था, देखना मैं बड़ा आदमी बनूंगा, दो तीन आदमी मेरे घर पे आएंगे और वो दिन मेरी ज़िंदगी का यू टर्न वाली ज़िंदगी होगा। और वही बात याद आया और मैंने बिना सवाल किए, लोग यहाँ पे सवाल करते हैं कि दो लाख आते कहाँ से है, मैंने कोई सवाल नहीं किया दोस्तों। और उसी समय साढ़े तीन सौ रुपया देके फॉर्म साइन किया, पैसे नहीं थे। और एक महीने के बाद जब सैलरी आया तो मैं अमित जी को बुलाकर मैंने पेमेंट किया और मैंने काम करना स्टार्ट किया। मुझे लगा कि ये काम बड़ा आसान है, एमआर हूं, लोगों को बताऊंगा, लोग आसानी से ज्वाइन कर जाएंगे। मैंने पैंसठ लोगों को बिजनेस की जानकारी दी, एक भी आदमी नहीं आया। मेरा हिम्मत टूटता चला गया। और पहले होता था क्या कि जब मैं एमआर था तो सवेरे घर आ जाता था, तो मैडम के साथ थोड़ा सा टाइम एक्सपेंड करते थे। लेकिन जब ये काम स्टार्ट कर दिए तो घर में लेट से आना होता था, तो मैडम परेशान हो जाती थी। और हमेशा मैडम एक ही बात बोलती थी कि हमको ज़्यादा पैसा नहीं चाहिए, आप जो काम कर रहे हो वही काम से हम ठीक हैं, हमको ये सब काम नहीं चाहिए। आप बोलते हैं कि हम काम करते हैं, एक पैसा नहीं आता है। और जब मैं ज्वाइन किया, मेरे सामान आए ना, तो मैडम क्या कि पैकेज उठा के फेंक दी, मैडम सामने बैठी हुई है।
मैडम बोला ऐसा साड़ी आप ग्यारह हजार में खरीद लिए, आप पैसा बर्बाद कर दिए, आप पैसा बर्बाद कर दिए। तो मैंने मैडम को कहा कि साड़ी पे मत जाओ, दो लाख सप्ताह आएगा तो कितना मजा आएगा। बोला आप अपने फिलोसफी अपने पास रखिए, दो लाख यहाँ है क्या? Zero point one two five percent भी मैडम को विश्वास नहीं हुआ और मैडम काफी नेगेटिव करती थी। लेकिन मेरे दिमाग में एक कैलकुलेशन, जब मैं रात को जाता था तो मैं गुना करता था कि अगर ये आदमी आ गए, दस हजार आदमी आ गए, तो थ्योरी कहता है कि पचास लाख कमा लूंगा मैं। और मेरा एक ही सपना था, मैं डायमंड बनने के लिए नहीं आया था। मेरे दिमाग में एक ही बात था, अगर मैं पूरी जिंदगी में यहां से पचास लाख कमा लिया ना तो मेरे घर पक्के के बन जाएंगे, मेरे घर पक्के के बन जाएंगे। और इस तरह से पैंसठ लोगों को प्लान दिखाया, एक भी आदमी नहीं आए। मैं मीटिंग में जाता था, थर्सडे की ग्रुप मीटिंग में जाता था, मैं देखता था कि वहां पे सारे लोगों का डीडी निकलता था और मेरा डीडी नहीं निकलता था। तो सर पूछते थे इस सप्ताह का कमिटमेंट, तो बोलते थे सर दो सौ भी एक डीडी। उस समय तो डीडी चलता था। अंदर से एकदम कचोड़ता था मन कि इस सप्ताह भी मैंने कमिटमेंट किया है, पता नहीं पूरा होगा कि नहीं होगा। एक महीना बीता, दो महीना बीता, लगभग एक साल बीत गए। और यहाँ पे सौरभ सर गवाह है, एक बार सर के लिए जोरदार ताली। सर जब मीटिंग ऑर्गेनाइज करते थे तो धनंजय दास सबसे पहले उस मीटिंग में पहुंचा करता था। और सर एक बात बोलते थे सर लोग कि धनंजय जी कोई दिक्कत नहीं है, आपको थोड़े कोई फांसी दे देगा डीडी, नहीं आप काम कीजिए। और अमर सर हमेशा एक बात बताते थे कि धनंजय जी ऊपर वाले पे विश्वास है, हम बोले हाँ, तो बोल बस ऊपर वाले पे विश्वास कीजिए, काम करते जाइए, कोई ना कोई चौका छक्का मारने वाला व्यक्ति आपके टीम में आएगा। और एक बार की बात है, जब मैं पूरा थक गया, मैं अपने समाज में कहा जाता है बिहार में थोड़ा सा कास्टिज्म ज्यादा होता है कि अपने कास्ट के लोगों को बिजनेस दिखाने से वो आ जाएंगे, मैंने वो भी करके देख लिया। पूरे मोहल्ले को मैंने बिजनेस दिखाया, सब एक ही बात बोलते थे, क्या यार कौन सा फालतू चक्कर में पड़े हो तुम, कितना अच्छा एमआर की नौकरी करते हो, और ये कंपनी तंपनी का लफड़ा में कहा है अपने आप को पढ़ा रहे हो, कितनी कंपनी आई कितनी चले गई, ऐसा कुछ होता नहीं है। देखे थे फलाना कंपनी का क्या हुआ था, हम तुमको समझा रहे समझ जाओ, नहीं तो घर द्वार सब बिक जाएगा, तुम चले जाओगे, जेल हो जाएगा तुमको। इस तरह से लोग सलाह देते थे। तो सर लोग भी, सर लोग को भी लगता था कि पता नहीं ये चल पाएगा कि नहीं चल पाएगा, साल लगने चला है, एक बंदे को इन्होंने ज्वाइन नहीं करवाया। तो लास्ट में एक सप्ताह को मैंने सर से कमिटमेंट किया कि सर इस सप्ताह तो मैं पक्का एक आदमी को ज्वाइन करवाऊंगा, चाहे जो हो जाए। तो मेरे जो बचपन के मित्र थे जिनके साथ मैं पला, जिनके साथ मैं काफ़ी क्लोज था, इससे पहले भी मैंने उनको प्लान दिखाया था, उनके पापा को, उनके भाई को। मैंने सोचा एक बार फिर मैं उसके पास जाता हूं और उनसे एक बार दोबारा मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आके वो ज्वाइन कर ले तो कम से कम एक बंदा तो आ जाएगा। मैं उनके घर पे गया दोस्तों और उनको मैंने एक ही बात बोला कि पार्टनर सुनो ना, अरे तुम बिजनेस मत करना, हमारा रिबॉक का ये सेट आता है, तुम तुम तो जूता पहनते तो पहनते हो ब्रांडेड, वो सरकारी जॉब में था हाई स्कूल में, यार तुम मेरा जूता ले लो, रिबॉक का ये सेट ले लो ना यार, एक भी आदमी ज्वाइन नहीं किया है, हम सर से कमिटमेंट किया, तुम ज्वाइन कर जाओगे ना तो एक आदमी आ जाएगा। वो गया, ड्रॉल खोला, ड्रॉल से चेकबुक निकाला, ग्यारह हजार कुछ समथिंग चेक पे साइन करके वो मेरे हाथ में दे दिया और अपनी मैडम को बोला कि चाय पिलाओ, डीके को चाय पिलाओ। वो गई चाय बना के लाने के लिए, हम चाय पी रहे हैं, मेरे हाथ में चेक है और अचानक से वो बोलता है कि सुन ना पार्टनर, चेक देखें। हम बोले क्या हुआ? बोला नहीं देखे तो मुझे लगा कि कुछ उसमें गड़बड़ी हो गया। वो मेरे हाथ से चेक लिया दोस्तों और चेक लेने के बाद चेक मोड़ के अपने पॉकेट में रख लिया। बोला नहीं नहीं नहीं, ये सब फालतू काम हमको नहीं करना है, ये सब फालतू काम हमको नहीं करना है। अब सोचिए, जो आदमी एक साल से जिसका डीडी नहीं निकला, अपने दोस्त के पास गया और वो चेक साइन करके अमाउंट भरने के बाद फिर से हाथ से ले लिया, मतलब मेरा लगा कि कलेजा छलनी हो गया दोस्तों। और हम, मुझे ऐसा लगा कि मैं अगर एक मिनट भी इसके घर में रुका ना तो मेरे आंख से आंसू डगमगा जाएंगे। अब लग रहा था कि अब हम रो देंगे, अब हम रो देंगे। तो मैंने उनसे एक ही बात बोला, क्योंकि सर अमरेंद्र सर बोलते थे कि कभी किसी से झगड़ा मत कीजिएगा, नहीं ज्वाइन करेगा तो। मैंने एक ही बात बोला कि ठीक है दोस्त, तू ज्वाइन मत कर, तू दोस्त है, हमेशा दोस्त रहेगा, लेकिन हम तुमसे वादा करते हैं कि आज के बाद तुम्हारे घर पे safeshop का कभी चर्चा नहीं करेंगे, लेकिन साथ में यह भी वादा करते हैं साला एक बाप का औलाद होंगे, मर्द की औलाद होंगे तो तुमको safeshop में डायमंड बन के दिखाएंगे। वहां से बाहर निकलते निकलते मेरा एकदम आंख से गंगा जमुना बढ़ना है स्टार्ट। मैं रास्ते में रुका, पुष्ट रोया, खूब रोया, लेकिन एक चीज है, रोने के बाद काफी मन हल्का हो जाता है, मजा आता है। जब आप रो लोगे ना तो काफी मन हल्का हो जाता है, मजा, और फिर से हिम्मत मिलता है। और फिर से मैंने काम करना स्टार्ट किया। उसी बीच में क्या हुआ कि मैडम जो है ना हमको पूरा परेशान करने लगी, नहीं नहीं ये सब काम नहीं। मैंने जब मैडम को सुनाया कि मेरा दोस्त ऐसे मेरे साथ किया, तो मैडम साहब बोल दे, अगर आप safeshop नहीं छोड़ोगे तो मुझे छोड़ दो।
तो मैंने भी मैडम को बोला कि नहीं नहीं, हम safeshop नहीं छोड़ेंगे। लेकिन रात दिन घर में किचकिच हो रहा था, तो हम मैडम को बोले कि ठीक है, इस सप्ताह हम संडे के सेमिनार में नहीं जाएंगे। और सब जब सर जब वहाँ पे वेन्यू स्टार्ट किए थे तो धनंजय दास वो पहला शख्स है जिन्होंने माइक पकड़ा था एंकरिंग करने के लिए। सर काफी रटवाए थे, लाइन बाय लाइन मुझे एंकरिंग याद है, लाइन बाय लाइन। और उस दिन लगा क्या कि मैडम ने थोड़ा सा नेगेटिव डाला तो ठीक है, आज हम मोबाइल का स्विच ऑफ कर लेते हैं और देखते हैं कि इन लोगों का सेमिनार कैसे होता है। मेरे दिमाग में ये बात आ गई। सेमिनार भी हुआ, शाम में Abhinand Karn sir, Saurabh sir, Rajesh Paul sir तीनों मेरे घर में आए और आके बोलते हैं कि क्या धनंजय जी आपका फोन नहीं लग रहा था। तो मैंने सर को बोला कि सर फोन लगेगा कैसे, मैंने स्विच ऑफ करके रखा। बोला क्यों? हम बोले सर ये जो फालतू काम, ये सब फालतू काम हमको नहीं करना है सर, हम अपना बहुत देख ले। हमको लगता था कि एमआर है, डॉक्टर को पढ़ाते किसी को बोलेंगे कोई भी आदमी ज्वाइन कर जाएगा। सर लोग खड़े हैं बाहर में, मैं सर को बैठने के लिए भी नहीं बोला। अब मेरी मैडम पीछे से हमको इशारा कर रही है कि भगाइए सबको यहाँ से। तो बाद में पता चला कि भाई safeshop के बंदे कितने ढीठ होते हैं। तो अमर सर बोलते हैं धनंजय जी बैठने के लिए नहीं बोलिएगा। तो जब कोई बोले बैठने के लिए नहीं तो बैठने दिया जाता है कि नहीं? तो मेरा सामने में रूम था, मैंने बनाया था डीजे का रूम। तो उस रूम में मैंने सर शटर उठाया, चेयर निकाल के बैठने के लिए दिया। और बैठाने के बाद मैं मैडम को बोलता है, मैं बोल रहा हूँ कि चार कप चाय बनाना। तो मैडम बोलती है दूध नहीं है। हम बोले दूध नहीं है, तो हमको लगा कि हो सकता है दूध नहीं होगा। मैंने गया फ्रिज खोल के देखने, तो देख रहे कि फ्रिज में दूध रखा हुआ। हम बोले दूध तो है। बोलता है जब ये फालतू काम करना नहीं तो सबको बैठा कर चाय पिलाने से क्या फायदा, निकालिए सबको। और एक बात बोलना चाहते थे, सुभाष कुमार रंजीत सर जाते थे ना, तो बोलता था ये पेटलद्धा का तो मन करता है पेटिया फोड़ दे। क्योंकि उनकी वाइफ को मैं बहन मानता हूँ, शादी से पहले से मैं उनको जानता हूँ, तो जीजा साला का रिश्ता है हम लोगों का पहले से, और एमआर भी थे, साथ में काम भी करते थे। तो जब हम सुभाष जी को ये बात बोले थे तो उनको काफ़ी मज़ा भी आया था उनको, और वह जानबूझ के चले भी आते थे। तो चाय बनी, मैंने सर को चाय पिलाया। चाय पीने के, चाय पीते पीते अमर सर बोलते हैं कि धनंजय जी ऐसा कीजिए ना, काम वाम आप मत कीजिए, तीन दिन का हम एक कोर्ट ट्रेनिंग का प्रोग्राम रख रहे हैं, आप उसको अटेंड कीजिए। तो हमने कहा कि जब सर हमको ये काम करना ही नहीं तो कोर्ट ट्रेनिंग करके हम करेंगे क्या सर?
तो सर हमको लपेटे, सर बोलते एक बात बताइए, हम आपसे उम्र में बड़े हैं या छोटे? तो हम बोला कि सर आप तो बड़े भाई के समान हैं। तो एक बड़ा भाई छोटा भाई को रिक्वेस्ट करता है कि तीन दिन का कोर्ट ट्रेनिंग आप आके उसको अटेंड करें। मैंने दस सेकंड के लिए सोचा और सोचने के बाद फिर मैंने अपना दिमाग लगाया। हम बोले कि ठीक है सर, हम आएंगे कोर्ट ट्रेनिंग में, लेकिन हम पैजामा पहन के आएंगे, हम ड्रेस कोड में नहीं आएंगे। तो सर बोलते ठीक है आप पैजामे में आ जाइए। और हम भी पैजामा में चप्पल में चले गए कि हमको निकाल देंगे कोर्ट ट्रेनिंग से। सर का मैंने पहला कोर्ट ट्रेनिंग लिया तो लगा कि ये सब चीज़ तो फार्मा में जानते ही थे। दूसरा दिन थोड़ा थोड़ा अच्छा लगा और तीसरा दिन क्या बताए दोस्तों, तीसरा दिन जब मैंने कोर्ट ट्रेनिंग लिया तो उस दिन पता चला कि मैं तो अभी तक अपना दिमाग लगा रहा था, मुझे तो कुछ आता ही नहीं था safeshop का। सर ने एक बात पूछे वहां पे, धनंजय जी एक बात बताइए, एक आईआईटीएन इंजीनियर और एक एमबीबीएस एमडी डॉक्टर कैसा क्वालिफाई होता है? तो मैंने कहा कि सर वेल क्वालिफाई होता है। तो दास जी ऐसा करते हैं, इंजीनियर को कहते हैं कि एक व्यक्ति को सुई दे देने के लिए और डॉक्टर को कहते हैं एक पुल की मरम्मत करने के लिए हो जाएगा। हम बोले नहीं सर। बोला क्यों नहीं? हम बोले नहीं सर। क्यों नहीं? हम बोले नहीं सर। तो सर ने बोला are you getting my point? हम बोले यस सर, समझ में आ गया। मेरे सामने डायरी रखी हुई थी, मैंने तुरंत डायरी निकाला और उस डायरी में सर के सामने मैंने लिखा कि मैं धनंजय दास आज एक प्रतिज्ञा लेता हूं कि जब तक मैं दो लोगों को प्लान नहीं करूंगा तब तक मैं रात का खाना नहीं खाऊंगा। कसम तो ले लिए, और मेरी आदत है कि जब एक बार ठान लेते तो उसको छोड़ते नहीं है। अब है कि दिमाग में एक ही बात चलता था कि दो प्लान कैसे करना है। एक कंधे पे safeshop का बैग होता था और एक कंधे पे एमआर वाला बैग होता था, और मैं एमआर को पटिया के ले जाता था चाय पीने के बहाने साइड में, और वहां जाके मैं प्लान देता था, क्योंकि सर बोलते थे कि ज्वाइन करे या ना करे प्लान दिखाना है। एक बार की बात है, मैंने प्लान किया ही नहीं, चूंकि काफ़ी दूर चले गए थे काम करने के लिए, safeshop का काम नहीं हो पाया। घर आया तो मैडम बोली कि खाना खा लीजिए। हम बोले खाना नहीं खाएंगे। बोला क्यों? हम बोले आज मेरा दो प्लान नहीं हुआ। तो बोला कौन आता है आपको देखने के लिए? तो मैंने मैडम को एक ही बात बोला कि मेरा जमीर गवाह नहीं देता है कि मैं खाना खाऊं। दोस्तों उसी दिन मैंने संकल्प लिया कि कल से मैं ऐसा करूंगा, सुबह में एक प्लान ठोक दूंगा और दिन भर में एक प्लान ठोक दूंगा। इस तरह से मैं चार रोटी खाता था। लेकिन दूसरे दिन क्या हुआ, काम का इतना प्रेशर था, मैंने एक ही प्लान कर पाया। और मैंने सुभाष कुमार रंजीत सर को, वो भी काम कर रहे थे, फिर मैं बोले बबलू सर तो देखिए ना आज एक ही प्लान हुआ है, लगता है साला आज भी दो ही रोटी लिखा हुआ है। फिर घर आए ग्यारह बजे रात में अचानक आया कि एक डॉक्टर है, उसका कंपाउंडर बाहर में बाहर में बगल में ही घर है, अगर मैं उनको प्लान दिखा दूं तो मैं रात का खाना खा सकता हूं। मैंने इनको फ़ोन किया कि चलिए ना, बोला इतना रात में क्या, हमने चलिए ना, प्लान है तो दिखाना है। मैंने उनका कॉल बेल बजाया, साढ़े ग्यारह बजे रात में नहीं आया। फिर मैंने उनको फ़ोन किया, मेरे पास उनका नंबर था, और बोलता है धनंजय भाई क्या बात है इतने बजे? हम बोले भैया एक मिनट के लिए आप घर से केवल बाहर निकल जाइए, बस एक मिनट का काम है। वो आंख मलते मलते निकला और मैं प्लान देना स्टार्ट किया। बोलता क्या ये इतना बजे रात में आके क्या कर रहा है? हम बोले भैया गोर लगते हैं, आप प्लान देख लीजिए, मत ज्वाइन कीजिएगा, कल भी खाना नहीं खाए हैं और आज रात में हमको खाना खाना है। और साढ़े ग्यारह बजे रात को मैंने उनको प्लान दिया, फिर जाके मैं रात में खाना खाया दोस्तों। तो इस बिजनेस में इतना तो समझ में आ गई थी कि इस बिजनेस में कामयाब होना है तो खुद के प्रति ईमानदार रहना पड़ेगा, झूठ नहीं बोलना होगा। और जो आदमी बना के बात बोलते हैं, झूठ बोलते हैं, वो कभी कामयाब नहीं हो पाते, मैंने देखा। तो इसलिए खुद के प्रति ईमानदार रहना पड़ेगा। और इस तरह से मैं प्लान पे प्लान दिखाता गया। और उसी बीच में क्या हुआ कि दिशा ट्रेनिंग का प्रोग्राम हो गया और राजेश पॉल सर हमको बोलते हैं कि धनंजय जी दिशा ट्रेनिंग में चलना है नैनीताल। हम बोले सर इकतालीस हजार रुपया मेरा खर्चा हो गया, मैं दो दो आईडी से ज्वाइन कर लिया हूं, इकतालीस हजार रुपया खर्चा हो गया और आप बोल रहे हैं दिशा ट्रेनिंग में जाने के लिए मेरे पास पैसे वैसे नहीं है। तो सर बोले चलिए कोई बात नहीं है, नेक्स्ट टाइम। दो दिन के बाद सौरभ सर का आगमन होता है और सौरभ सर राजेश पॉल सर के घर पे हमें बुलाते हैं और छत पे लेके चले जाते हैं। सर के घर पे छत के ऊपर रड निकला हुआ, उसमें बैठने का ऐसे बना हुआ है। तो सर वहाँ पे अकेले में बैठा के, पता नहीं सर को याद होंगे कि नहीं होंगे, मुझे याद है एक एक बात। सर बोले धनंजय जी सच सच बताइएगा, safeshop में डायमंड बनने आया कि आंख सेकने के लिए आए? लगा बड़ा यहाँ कस के। हम लोग क्या बात करते हैं सर, डायमंड बनने आए तो पक्का डायमंड बनने आए? हम लोग झूठ बोलते हैं आप, डायमंड बनने नहीं आए हैं, आप टाइम पास करने आए। हम बोले नहीं सर डायमंड बनने आए। तो बोला जब डायमंड बनने आए हैं तो डायमंड का सूत्र है कि आपको दिशा ट्रेनिंग में जाना होगा, अगर आप एक साल इस साल दिशा नहीं करेंगे तो बिजनेस में एक साल पीछे चले जाएंगे। सर ने इस तरह से बांधा तो मैं बोला ठीक है सर हम पैसा का व्यवस्था करते हैं। मैं सबसे पहले घर आया, अपनी मैडम को बोला कि हमको जो है ना दिशा में जाना है, नहीं सॉरी डायमंडशिप, डायमंडशिप का प्रोग्राम था, डायमंडशिप देखना था। तो मैंने मैडम को बोला कि डायमंडशिप में जाना है, तो मैडम बोला कि कहीं नहीं जाना है आपको, कहीं नहीं जाना है।
हम बोल के निकल गए, शाम में आते हैं तो देखते हैं मैडम का एकदम हुलिया चेंज। इतना रोई थी, इतना रोई थी कि ये वाला आंख और ये वाला आंख फूल के इतना बड़ा हो गया था दोनों, एकदम चाइनीज की तरह। मैंने देखा तो डर गया, पता नहीं क्या होगा। हमने तुरंत राजेश पॉल सर और राजेश पॉल सर को फ़ोन लगाया कि सर मेरे घर का सिचुएशन बहुत ख़राब है सर, हम डायमंडशिप में नहीं आ पाएंगे। सतीश सर का डायमंडशिप था वो, हम डायमंडशिप में नहीं आ पाएंगे। तो सर बोले कि हम आ रहे हैं। सर और मैडम मेरे घर पे आए और मेरी मैडम को दो घंटा समझाएं। समझाने के बाद मैडम जाने के लिए राजी हो गई, ठीक है आप चले जाइए। तो हम बोले नहीं नहीं हम नहीं जाएंगे। बोला नहीं नहीं चले जाइए। और जब सतीश सर के दिशा डायमंडशिप में यहाँ पे आए तो एक बात का पता चला कि अमर अमरेंद्र सर एक डायलॉग हमेशा मारते हैं कि डायमंड की आन बान शान निराली होती है, हर दिन ईद और रात दिवाली है। और मैंने यहां आके देखा कि सचमुच में ऐसा होता है, सचमुच में ऐसा होता है। और सर की एक बात आज भी मुझे याद है कि सर एक बात बोले थे कि मेरा सत्रह साल नौकरी का हो चुका है, मैं वीआरएस भी नहीं ले सकता हूं, और मैंने नौकरी को त्याग कर दिया। वहां पे लगा जब ये आदमी सरकारी नौकरी को लात मार सकता है तो मेरे लिए कौन सी बड़ी बात है। और वहां से फिर मैंने मुट्ठी बांधा। कुछ दिनों के बाद सर का दिशा वर्कशॉप था, फिर दिशा वर्कशॉप के लिए जाने के लिए बोला गया। उस समय मेरी दूसरी बेटी गर्भ में थी और सर बोले क्या कि 19 तारीख को नैनीताल में ट्रेनिंग स्टार्ट है। हम बोले सर 19 तारीख को नैनीताल में ट्रेनिंग स्टार्ट है, डॉक्टर डिलीवरी का डेट दिया, 19 तारीख हम नहीं जा सकते हैं। फिर सर लोग जो है फिर दिमाग वाश करने लगे। फिर सौरभ सर हमको साइड में लेके जाके समझाते हैं कि आपके अकाउंट में पैसा वैसा है? हम बोले हाँ पचास हजार रुपया है। तो बोला ससुराल कहाँ है? हम बोले बगल में कटिहार में। बोला ऐसा कीजिए पच्चीस हजार रुपया एटीएम से निकालिए और अपनी मैडम को पटिया उटिया के लेके जाइए कटिहार, मायके में रख दीजिए और अपने ससुर जी को हाथ में पैसा थमा दीजिए, वहाँ पे लोग हैं ना वो लोग इलाज ऐसा कुछ होगा तो वो लोग देखेगा, और आप चलिए दिशा में। सर की बात थोड़ी सी समझ में आ गई। हम आए, मैडम को नहीं बोले, हम बोले चले वहाँ कटिहार में ही आपका जो ट्रीटमेंट करवाएंगे। मैडम को बोले क्या कि चार पांच कपड़ा अपना पैक कर लीजिएगा। मैडम बोली कि चार पांच कपड़ा क्या करेगा? हम बोले कर लीजिए। मैडम को लेके आए, ससुराल में रख दिए। मेरे ससुर साहब यहाँ पे हैं। हम पच्चीस हजार रुपया एटीएम से निकाल के लाए और ससुर जी के हाथ में बोले कि पापा ये पैसा रखिए, क्योंकि मेरी पहली बेटी की डिलीवरी में सारा खर्च पापा किए थे, तो मुझे अच्छा नहीं लग रहा था कि दूसरी बेटी में भी वो खर्च करे। तो मैंने पच्चीस हजार रुपया निकाल के पापा के हाथ में दिए और बोले कि पापा अगर रात बिरात में कोई प्रॉब्लम होगा ना तो आप इनका ट्रीटमेंट करवाइएगा। मेरे जोनल सेल्स मैनेजर आ रहे हैं एक सप्ताह के लिए पूर्णिया, मेरे साथ काम करेंगे और वो एक सप्ताह में काफ़ी बिजी रहूंगा, हो सकता है कि मेरा मोबाइल का स्विच भी ऑफ रहेगा।
और पैसा दे दिए और दे के हम नैनीताल चले गए। किसी को हमने घर में समझा दिया, मेरी बहन वहाँ बैठी, मैंने बहन को फ़ोन करके बोला कि अगर भाभी का फ़ोन आएगा तो बोलना क्या कि भैया जो है उनका कोई जोनल सेल्स मैनेजर आए, उन्हीं के साथ वर्क पे है, उनका जो है स्विच ऑफ है। और वो मेरे दोस्त जो मेरे परम मित्र हैं, उनको भी मैंने फ़ोन करके बता दिया कि पार्टनर ऐसे ऐसे बात है। और इस तरह सर मैं दिशा ट्रेनिंग में गया। आपका वो पहला दिशा था सर, जहाँ पे आपने हाथी पे भी घुमाया था सर और झील में घुमाया था सर। और सर वहाँ पे एक कमिटमेंट लिए थे, सारे लोगों से कमिटमेंट लिए थे कि यहाँ से जाने के बाद अपने आप को कुछ गिफ्ट करना है। तो सर को बोले थे सर मेरे घर में पलंग नहीं है सर, बचपन से लेके आज तक हम चौकी पे ही सोए हैं, मेरा दो तीन कमरा है, सब में चौकी है सर, तो हम चाह रहे हैं कि मैडम को एक पलंग दे। तो आज भी मेरे पास वो डायरी लिखा हुआ है, मैंने इंग्लिश में लिखा था कि मैं एक दीवान पलंग अपने मैडम को गिफ्ट करना चाहता हूँ। मैंने डेट मारा और डेट मारने के बाद मैं जाके काम करना स्टार्ट किया। और एक दिन क्या हुआ कि एक डॉक्टर का हम लोग कॉल कर रहे थे और वहाँ से एक एमआर आते हैं और कहते हैं हम थे और मेरा वही अपलाइन जो हमको ज्वाइन करवाए थे दोनों आदमी, तो बोलता है कि आप लोग क्या एमआर है? बोले हाँ। तो देखिए ना एक एलआईसी का पॉलिसी आप लोग दे दीजिए ना। तो हम बोले नहीं नहीं पॉलिसी हम लोग के पास बहुत ज़्यादा है। तो बोला देखिए मार्च क्लोजिंग है, एक दे देते ना तो अच्छा रहता। तो वो जो मेरे अपलाइन है वो बोलता है भैया ये मुर्गा है साले को फंसाइए ना, इसी इसी वर्ड में मुर्गा को फंसाइए, इसको सिर्फ सबका प्लान दिखाइए अपने भाग जाएगा। तो हम लोग बोले क्या कि ठीक है संडे के दिन आप फलाने जगह पे आ जाना, वहां पे हम आपको जो है ना पॉलिसी दे देंगे। तो हम लोग संडे के दिन वहां पे पहुंचे और अमित जी सहयोग से उस दिन नहीं पहुंचे थे। तो अमित जी को हम फोन करके बोलते हैं अरे वो आया कहाँ मुल्ला, वो तो भाग गया, वो आया ही नहीं। तो बोला रुकिए भैया उसको फोन करते हैं। तो उनको फोन करके बोला अरे भाई साहब आप कहाँ हैं? तो बोला कि हम तो गिदवास जा रहे हैं पॉलिसी लेने के लिए। बोला आपको नया पॉलिसी चाहिए? अगर चाहिए तो आधा घंटा के अंदर में आप पहुंचिए, नहीं तो फिर पॉलिसी नहीं मिलेगा। बोला भैया अभी हम आ रहे हैं। वो मोटरसाइकिल घुमा के आ गए और आके बोलता है दीजिए पॉलिसी। तो हम लोग बोले कि एक दस मिनट का प्रोग्राम है, हम लोग आए उसको अटेंड करने के लिए, आप भी अटेंड कीजिए हम भी अटेंड करते हैं और फिर हम आपको चेक काट के दे देंगे। और दोस्तों उनको हमने संडे के सेमिनार में हम लोगों ने बैठाया। हमारा एंकरिंग था सौरभ सर का सेकंड नहीं पॉल पॉल सर का सेकंड प्लान था, सौरभ सर का क्लोजिंग था। और वो आदमी एक्साइटेड होकर लिख रहा है धाई धाई। और जैसे सर क्लोजिंग हुआ वो आदमी साढ़े तीन सौ रुपया निकाल के और टेबल पे ऐसे करके मारा और बोलता है सर पहले मेरा रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन कीजिए, साला सत्रह साल से परेशान है हम एलआईसी में।
हम सीएफ कलम मेंबर हैं, साढ़े सत्रह साल से परेशान हैं, तीन बार एक्सीडेंट से बचे हैं, साला मर जाएंगे, एलआईसी वाला पैसा नहीं देगा, यही बिजनेस तो हम लोग ढूंढ रहे थे। और उन्होंने फॉर्म साइन किया तो राजेश सर पॉल, पॉल सर बोले कि धनंजय जी ये बड़का, ये बढ़िया आदमी है, ये काम करने वाला है, इसके घर पे जाके हम लोग ट्रिपल आईडी के बारे में बताएंगे। और सहयोग से मैं उस दिन नहीं जा सका था, सर हमको कहीं भेज दिए थे, अमित जी सर और शायद सुभाष जी लोग, सर लोग गए वहां पे, उन्होंने ट्रिपल आईडी के बारे में बताया और वो व्यक्ति छत्तीस हजार रुपया दे के तीन आईडी से ज्वाइन किया। उसका नाम है मिस्टर धर्मेंद्र कुमार, यहीं पे मौजूद है। तीन आईडी से ज्वाइन कर गया सर, और आते ही इन्होंने धमाका कर दिया सर। जब हम लोग ग्रुप मीटिंग लेते थे तो ये बोलते थे कि सबसे कमिटमेंट लीजिए, कितना हुआ? बोलते थे दस, तो बोलते थे मेरा ग्यारह। और सर ये ग्यारह डीडी ला के देते थे सर, ग्यारह डीडी ला के देते थे। और इस तरह से दूसरा एक साइड काम स्टार्ट हो गया, दूसरा साइड मेरा खाता भी नहीं खुला था। उसी बीच में अजय पंडित सर का आगमन होता है पूर्णिया में पहली बार, एक बार जोरदार ताली सर के लिए। और सोहराब सर बोले कि देखिए अजय पंडित सर आ रहे हैं, आप लोग का काउंसलिंग करवाएंगे। और सर कौस्की होटल में रुके हुए थे, सर से हमने मिला, सर एक बात बोले थे, याद है, कि धनंजय जी जब कोई ग्रो लाइन आपसे ज्यादा भागने लगता है ना तो आपकी वैल्यू थोड़ी सी कम जाती है। एक लीडर का चाल कम से कम पच्चीस परसेंट ज्यादा होना चाहिए अपने ग्रो लाइन से, नहीं तो क्या होगा आगे आपका टीम लोग आपकी बातों को नहीं मानेंगे। रात भर मैं सो नहीं सका सर, और अगले ही दिन मैंने कसम खाया कि कुछ भी हो जाए मैं दूसरा लेग तो खोल के रखूंगा। और अगले दिन क्या हुआ कि हम एक डॉक्टर के यहाँ कॉल करने जा रहे थे और एक बंदा वहां पे टकराया जिनको सुभाष सर प्लान दिए थे। तो मैंने उनसे पूछा कि सर आप उस दिन सेमिनार से क्यों भाग गए थे? बोला देखिए ना सुभाष भैया हमको वो फालतू काम, वो safeshop का प्लान दिखाने लेके चल गए थे। तो हम बोले क्या आप पूरा प्लान देखना चाहिए ना, हम दिखा दें? बोला नहीं नहीं हमको नहीं देखना है। दूसरे डॉक्टर के पास गए फिर वो मिल गया, तीसरे डॉक्टर के पास गए फिर वो मिल गया, और जब चौथे डॉक्टर के पास मिला तो हमको लगा कि ऊपर वाला का इशारा इस व्यक्ति को तो हम ज्वाइन करवाएंगे। और मैंने अपना काम करना बंद करके दिन भर उनको वॉच किया और उनको बोला कि आपका घर कहाँ है? तो बोला मेरा घर जान के आप क्या करेंगे? हम बोले एक बार आप, आपकी मैडम को दिखाएंगे। बोला नहीं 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 हमको घर नहीं लेके जाना है आपको। और सर मैं तीन बजे दिन से उनका पीछा करता रहा और आठ बजे रात तक मैं उनका पीछा करता रह गया। और आठ बजे रात में जब वो घर जा रहा था तो दो सौ मीटर की दूरी पे मैं उनका पीछा करते करते उनका घर पहुंच गया।
और वहां पे जाके मैंने उनकी मैडम को बिजनेस दिखाया, उनको मैडम को अच्छा लगा और उन मैडम को अच्छा लगा, उसी समय पैसा निकाल के दी और इस तरह से मेरा एक हज़ार रुपया का चेक बना सर, आठ, एक साल के बाद सर। उस दिन से मैं आज तक पीछे मुड़ के नहीं देखा सर। और डायरेक्ट मैं सिल्वर स्टार बना था, डायरेक्ट सिल्वर स्टार बना। फिर मैंने पलंग खरीदने की बात अविनाश सर को बताई तो अविनाश सर बोले कि धनंजय जी पलंग मत लीजिए, अगर आप एक लैपटॉप ले लेंगे ना तो आपका बिजनेस बहुत ज़्यादा ग्रोथ करेगा। और सर की बातों को मानकर मैंने अपने लिए पहला अपने आप को गिफ्ट किया बत्तीस हज़ार का लैपटॉप दोस्तों, डेल का बत्तीस हज़ार का लैपटॉप। फिर कुछ दिनों के बाद मैंने अपनी मैडम को पचहत्तर हज़ार का दीवान पलंग गिफ्ट किया दोस्तों। बिजनेस एकदम तरातर चल रहा था, नॉन स्टॉप अच्छा चल रहा था। उसी समय मैडम बीमार पड़ती है और डॉक्टर कहता है कि इनको कैंसर हो गया है। मैं मैडम को लेके भागता हूँ पटना, पटना में इलाज होता है, वहाँ से भी रेफर कर दिया जाता है मुंबई टाटा मेमोरियल। और वहाँ जाके पता चलता है कि इनको कैंसर है। तो मुझे लगा कि अब मेरे ज़िंदगी में कुछ बचा ही नहीं। डेढ़ साल दो साल की छोटी वाली बच्ची थी और मेरा दिमाग में लगा कि अगर मेरी वाइफ को कुछ हो जाएगा तो पता नहीं मेरा ज़िंदगी को क्या होगा। तो मैडम बोलती है कि आप मुंबई में मेरा इलाज कैसे करवाएंगे, आपके पास पैसे हैं क्या? हम बोले पैसा है मेरे अकाउंट में। मैंने कार खरीदने के लिए पैसा रखा था। और इस तरह से तीन महीना रह के मैंने अपनी मैडम का वहाँ पे इलाज करवाया दोस्तों। और उस समय मैं टेलीफोन से अपने टीम को हैंडल करता था। और जब मार्केट में प्लान दिखाते थे तो एक चीज़ है कि अजय पंडित सर का एक वीडियो जरूर दिखाते थे वो रूबी वाला, जिसमें सर ने बोला कि उनतीस हज़ार पाँच सौ रुपया मैं एक सप्ताह का इनकम लिया। और मन ही मन बोलते थे कि कब ये रिकॉर्ड तोड़ेंगे और पर लेवल पे जाके एक सप्ताह में मेरा चौंसठ हज़ार पाँच सौ पाँच सौ दस रुपया का इनकम बना था दोस्तों। और इस तरह से तीन महीने रह के मैंने अपनी पत्नी का इलाज करवाया। पांच लोग मेरे साथ में थे, लगभग आठ से दस लाख रुपया मेरा खर्च हुआ। और पत्नी जब वहाँ से इलाज करवा के लौटी तो उनको समझ में आ गया कि safeshop क्या है। और वहाँ से आने के बाद करवा चौथ का व्रत था और वो ड्रॉल से वो साड़ी जो फेंक दी थी वो साड़ी निकलवाती है, उसका ब्लाउज बनवाती है और करवा चौथ के व्रत के दिन वो साड़ी पहनती है मेरी मैडम। और उस दिन से मेरी मैडम भगवान के तरह safeshop को मानने लगी दोस्तों। तो बहुत ऐसा मोमेंट आया, बहुत ऐसा मोमेंट आया कि बहुत दिक्कत आई, गोल्ड लेवल पे बहुत परेशानी आई जब मैंने नौकरी छोड़ा था छोड़ा था जबकि अजय पंडित सर बोले थे कि धनंजय जी जब तिगुना पैसा आएगा तब नौकरी छोड़िएगा, लेकिन मैंने ताव में आके गोल्ड बनते ही नौकरी छोड़ दिया था। दस दस रुपये की मोहताज हो गया था मैं उस समय, दस दस रुपये का टीम एकदम लड़खड़ा गया।
एकदम लड़खड़ा गया, क्योंकि मेरी नौकरी लगी थी, मैंने नौकरी किया नहीं। लोग उल्टा समझने लगे, लोगों को बिजनेस दिखाते थे तो लोग बोलते थे यह जाने यार काहे दिमाग चाटता है, अपना तो जिंदगी खराब कर लिया, मेरे बच्चे का जिंदगी खराब करने के लिए चले। एकदम बिजनेस उल्टा हो गया, एकदम बिजनेस। एक दिन की बात मैं बता रहा हूं, मेरी वाइफ का कमर में दर्द था और वाइफ कहती है कि दस रुपया वाला मूव ला के दीजिए। मैं बोलता हूं मेरे पास पैसे नहीं है। मेरी वाइफ बिलक बिलक के रोने लगी और कहती है कि आपके पास दस रुपया नहीं है देने के लिए, कौन सा ऐसा काम कर लिया कि आपके पास दस रुपया का मुंह खरीद के लिए दे। उस दिन मैंने ऊपर वाले से एक ही बात बोला कि प्रभु आप हमको मौत दे दो, हम जब गाड़ी चलाते हैं ना तो ट्रक हम पे चढ़वा दो, और नहीं तो इस बिजनेस में हमको कामयाबी बना दो। मैं घर से किसी लोगों से अपने दुख दर्द शेयर नहीं करता था, पत्नी से भी नहीं। और एक दिन मैं बंगाल काम करने जा रहा था, पूरा रास्ता सोचते जा रहे हैं कि हे प्रभु मेरे ऊपर ट्रक चढ़ा दो, मुझे जीना नहीं है, क्योंकि मैं एमआर की नौकरी छोड़ चुका हूं, मैं थूक फेंक चुका हूं, मैं वो दोबारा थूक चाटना नहीं चाहता। या तो मुझे मौत दे दो या तो मुझे कामयाब बना दो। मैं रोता जा रहा हूं और साथ में एक जिद भी है कि आज एक डीडी लेके आएंगे। और दोस्तों उस दिन एक डीडी नहीं मिला मुझे, दो दो डीडी मिला, दो दो डीडी मिला।
हे हे रोते हुए आते हैं सब।
तो बहुत सारी दिक्कत में, पॉकेट में पैसा नहीं होता था, किसी तरह पचास रुपये का तेल भराते थे, किसी तरह पचास रुपये का तेल। कई दिन ऐसा बीता। और शुरुआती दौर में जब आप काम करने जाओगे तो कोई एक कप चाय भी नहीं पिलाता है, घर भी अपना नहीं लेके जाता, सोचते थे कोई एक कप चाय पिला देगा। बीस रुपया नहीं होता था मेरे पास, पंद्रह रुपया नहीं होता था कि मैं एक गिलास सत्तू पीऊंगा। एक बार हम लोग सुबह से शाम हो गया था, कुछ खाए नहीं थे, डायबिटीज था, चक्कर आने लगा तो पीछे वाले को बोलते हैं कि भैया सुनिए ना, मैडम को फ़ोन कीजिए ना थोड़ा सा। बोला क्या हुआ? हम बोले देखिए ना हमको बहुत भूख लगा हुआ है, मैडम को बोलिए ना थोड़ा सा नाश्ता बना के रहे। मुंह खोल के बोले तब वो आदमी ले गया घर पे नाश्ता करवाने के लिए। ऐसा भी दिन बीता है। मैंने कभी सर को शिकायत का मौका नहीं दिया। दीपावली का समय था, मेरे पास पैसे नहीं थे घर में देने के लिए। सौरभ सर के पास गए, हम बोले सर आप हमको एक मोबाइल गिफ्ट करने वाले थे। सर ने एक चैलेंज दिया था कि मेरा रिकॉर्ड है इक्कीस प्लान का, जो व्यक्ति मेरा इक्कीस प्लान का रिकॉर्ड तोड़ देगा उसको मैं सैमसंग का गुरु मोबाइल दूंगा। और मैंने सुबह से पाँच बजे सुबह से काम करना स्टार्ट किया था दोस्तों, साढ़े बारह बजे रात तक में मैंने पच्चीस प्लान करके दिखाया था, पच्चीस plan one to one with mobile number, सबसे बात करवाता था। और तब जाके वो मोबाइल जीता था। तो सर को बोले थे सर हमको मोबाइल नहीं चाहिए, हमको कैश दे दीजिए, मेरे पास पैसे नहीं है। तो सर बोले क्या कि बारह सौ का मोबाइल है, कैश लेंगे तो एक हज़ार रुपया देंगे। हम बोले चलेगा सर।
उस एक हज़ार रुपया का क्या बोले, जाके घर में दिए थे, तो उस दिन दीपावली मनाया गया था। वो दिन भी हमने देखा है, वो दिन भी देखा है। लेकिन सर को कभी शिकायत का मौका नहीं, टीम बना, काम होता चला गया। इस तरह रूबी बने, टोपाज बने, इमरल्ड बने, और फिर जाके कोविड में आके टीम लड़खड़ा गई। तो फिर लगा कि अब पता नहीं क्या होगा। डेढ़ महीने से पैसा नहीं बना था, कटिहार में रूम में बैठे हुए थे, कोई साथ में नहीं था। सोचे अब क्या करेंगे, कहाँ जाएंगे, अब कुछ होने वाला नहीं है। तो अचानक से फेसबुक पे माधव सर का एक पंद्रह बीस सेकंड का एक वीडियो देखते हैं और उसमें माधव सर बोलते हैं कि ये माधव तब तक नहीं रुकेगा जब तक माधव जैसे हजार माधव लेफ्ट में और हजार माधव राइट में नहीं हो जाता है। और वहां से फिर एक प्रेरणा मिली कि साला तुम बैठ के घर में क्या कर रहे हो, जाके लोगों से मिलो, लोगों से जाके मिलो। और चाय पीने के बहाने से लोगों से मिलता गया और इस तरह से फिर मेरा बिजनेस बिल्ड होना स्टार्ट हुआ। और पहला लॉकडाउन में जो मेरा आठ महीने का इनकम था दोस्तों, छः लाख सत्रह हजार रुपया, छः लाख सत्रह हजार रुपया। और आज भी मैं उस टीडीएस पेपर को हर आदमी को दिखाता हूं, देखिए ये मेरा लॉकडाउन का इनकम है। और इस तरह से हिम्मत नहीं हारा, इमरल्ड बना, टोपी, उसके बाद रूबी बना। टारगेट भी मैंने किया दोस्तों, पर्ल और टोपाज के बीच में मैंने यूरोप का टारगेट फाइट किया था, यूरोप का टारगेट। और मुझे याद है कि सर सत्रह डीडी बचा हुआ था, अविनाश सर का बार बार फोन आ रहा था कि धनंजय जी सत्रह डीडी बना हुआ, क्या आपका वीजा के लिए अप्लाई कर दे? अजय सर का फोन आ रहा है। हम बोले सर, बोला कि नहीं होगा तो डेढ़ लाख रुपया देना पड़ेगा। हम बोले डेढ़ लाख क्या दो लाख रुपया देंगे? सर को बोलिए मेरा वीजा बना, ये मेरा ये करने के लिए। और सर बोले कि सर का फोन आएगा, मैं पूरा रात जगा रह गया सर का फोन के इंतजार में। और मैंने एक दिन में सत्रह डीडी फाइनल करके तेरह टारगेट फाइट किया था दोस्तों, जिसमें से दो थाईलैंड का था और एक मेरा यूरोप था। उस समय पॉल सर भी यूरोप का, और दो यूरोप का मेरा टारगेट हुआ था, एक मेरे टीम से, एक मेरा, और दो थाईलैंड। और यूरोप भी घूम के आए सर के साथ, पेरिस स्विट्जरलैंड का मज़ा भी लेके आए। तो इस तरह से अचीवमेंट आता गया। मुंबई से इलाज के बाद लोग टूट जाते हैं, जिसका दस लाख रुपया खर्च होता है। वहां से आने के बाद दवा के मैंने काम किया और अपनी मैडम को साढ़े तेरह लाख का टाटा का नेक्सॉन मैंने गिफ्ट किया दोस्तों। अगर टोटल रुपीज वाइज इनकम की बात करें तो साठ से पैंसठ लाख रुपया मैं अभी तक कमा चुका हूं। तो ये जो भी अचीवमेंट हो पाया है, ये हमारे फ्रंट लाइन में जो अपलाइन बैठे हुए हैं और ये सिस्टम की वजह से हो पाया है दोस्तों, सिस्टम की वजह से हो पाया है।
तो आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट है कि दिमाग इधर उधर मत लगाइए। जो कमांड एक बार दे दिए ना उससे पीछे मत मुकरिए। थोड़ी सी छोटी छोटी बात पे लोग safeshop को त्याग के चले जाते हैं। तो इसलिए आए हैं यहाँ पे डायमंड बनने के लिए, तो डायमंड बन के दिखाइए। बन के दिखाएंगे पक्का? कितने लोग कसम खाते हैं एक बार खड़े होके? पक्का डायमंड बनेंगे? डायमंड बनेंगे? बोलिए हम नहीं रुकेंगे, हम नहीं रुकेंगे, हम नहीं रुकेंगे। I am diamond, I am diamond, I am diamond and go diamond.